नमस्कार, आप देख रहे हैं श्रीडूंगरगड क्षेत्र का सबसे विश्वस निये वे प्रामानिक न्यूग चैनल श्रीडूंगरगड टाइम्स आई ये देखते हैं आज 14 सितमबर 2024 को हमारे क्षेत्र से खास खबरे एक साथ विडियो न्यूस बुलेटीन में बीती राद हाईवे पर नौरंग देसर गाउं के पास एक आल्टो कार और पिकप की आमने सामने टकर हो गई जिसमें श्रीडूंगरगड़नी वासी तीन जनों की मोत हो गई और चार जनी गम भी रूप से घायल हो गई खबर कस्वे में पहुँचने के साथ ही आड सरबास वे मोमा सरबास में माहूल गमगीन हो गया टकर इतनी तेस ही की कार में सवार दो जनों की मोके पर ही मोत हो गई और एक घायल बालक ने पीबीम ले जाने के दोरान रास्ते में दम तोड़ दिया नापासर पुलेस मोके पर पहुँची और पीकप सवार मोके से फरार हो गया हाईवे अथ्योरिटी की एम्बूलनसे म्रत्कों के शव और घायलों को पीबीम पहुँचाया गया टीम के चिके चादिकरी रवी गुजर ने घायलों को मोके पर संभाला और मोके पर लंबा जाम लग गया जिसे टीम द्वारा दोनों क्षाति ग्रस वाहनों को जैपूर हाईवे से हटा कर नापासर थाने पहुचाया गया और हाईवे पर लगा जाम खुलवाया गया अलसुबे श्रीडूंकरगर टाइम्स में खबर प्रकाशन के साथ ही विदाहिक तारचन सार्सवत ने घटना पर शोक जताया उन्होंने म्रत्कों के परीजनों को सांथ होना दी सार्सवत पेबियम अस्पताल में के ट्रोमा सेंटर पहुचे और घायलों को देखकर उनकी कुशल ख्षेम बिली उन्होंने डॉक्टरों से घायलों के इलाज में कोई कमी नहीं रखने के निर्देश दिये शनिवार को नैशनल हाईवी की सडक हाथ सूं के सडक बन गई शनिवार तो पहर उपखंड कारेले के सामने एक ओर हाथ सा उवा प्रत्यक्ष दर्शिन ने बताया कि उपखंड कारेले के सामने के कट से एक टवेरा आ रही थी और जैपुर से गुम चकर की ओरारे ट्रक ने टवेरा को बचाने के चकर में डिवाइडर के पास कट में खड़ी एक बाईक को कुचल दिया बाईक सवार बुरी तरसे जखमी हो गया बाईक सवार जेता सर्निवासी किशनलाल जाखड को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम वेलफेर सोसाइटी के सेवादारों ने एम्बुलेस से उपजिला अस्पताल पहुंचाया पुलेस भी मोके पर पहुंच गए और यहां से चिकेचको ने उसे बीकाने रैफर कर दिया क्षेत्र के गाउन रेडी के रोई में चोरी की वारदात सामने आई यहां अस्थित एक धाणी में रहने वाले उम्प्रकाश पुतर रेखाराम जाट ने थाने पहुंच कर अग्यात चोरों की खिलाफ मुकदमा दर्च करवाया परिवादी ने पुलेस को बताया कि गुरवार रात उसकी धाणी में चोर गुस गए और शुकरवार सुबह साड़े पांच बजे उठने पर उन्हें वारदात की जन करी हुई गर के अंदर चोरों ने सारा सामन बिखरा दिया और एक बकसा गायब मिला परिवादी और उसकी पतनी ने बकसे की तलास की तो ढाने से कुछ दूर रोड की तूसरी तरफ बकसा फैंकावा मिला परिवादी ने बताया कि चोरों ने बकसे से सोनी की टोसी, बोरिया, लूंग, जुमर और मादलिया सहीत 43,000 रुपे नगदी चोरी कर लिए परिवादी ने पुलिस सामान बरामद करवाने की मांग की है अग्यात चोर की खिलाफ पुलिस ने मामला दर्च कर जांच हेड कॉंस्टेबल देवाराम को दी है क्षेतर की काउं पुंदल सर में भी गुरुवारात एक शराब की दुकान के ताले तोड़ कर अग्यात चोरों ने शराब की बोतली और नगदी चोरी कर ली पुंदल सर निवासी 27 वर्च शाम सिंग पुत्रभामर सिंग राजपूत ने पुलिस को बताया कि 12 सितंबर की रात 8 बजे वह जैब भवानी माँ वाइन्स की दुकान बंद करके अपने घर चला गया सुबह उसे दुकान के ताले टूटे पड़े मिले पुलिस में मामला दर्ज कर जाज हेड कॉंस्टिबल हरी राम को दी है शिडूंगरगड की कॉंग्रेस में नया उत्सा वे जबरदस्त जोश नजर आ रहा है और ये जोश वे उत्सा रेडी में कल रवीवार को आयोजीत होने वाले विशाल किसान सम्मेलन को लेकर है शनिवार को पुलिस प्रशासन के अधिकारी मौके पर पहुँचे और मौके का जाईजा लिया पुर्वे प्रधान सुरज मल चोधरी ने भी मौके पर पहुँच कर नेरक्षन किया और सभी व्यवस्थाओं का जाईजा लिया पूरे अंचल में लगातार एक पकवाड़े से इस आयोजन की व्यापक तैयारियां की जा रही है स्थानिय कॉंग्रेस में हलचल का भी माहूल है बड़ी संख्या में कॉंग्रेसी कार्यकरता और नेता आयोजन में शामिल होंगे आयोजन की सारपंच प्रतिनी दी हेतराम जाखड़े ने बताया कि डॉम बनकर तैयार हो गया है राविवार सुबह 10 बचे सम्मेलन प्रारंब होगा जाखर ने बताया कि किता सर की सीमा में प्रवीश करने पर कॉंग्रेस प्रदेशा देक्ष गोविन सिंग डोटासरा का वे अन्य नेताओं के साथ स्वागत सम्मान होगा वही से जोलुस के रूप में कार्यकरता श्रीडूंगरगड आएंगे और यहां से विशाल वाहन रेली के साथ रेडी पहुँच कर सम्मेलन में भाग लेंगे बता देवे विशाल की सम्मेलन में श्रीडूंगरगड नहीं बीकाने रवे प्रदेश भर के अने कॉंग्रेसी नेता शामिल हो रहे हैं आयोजक की योवाट टीम तैयारियों में लगी है श्रीडूंगरगड क्षेत्र से सभी राजनितिक आपराधिक सांस्कृतिक सामाजिक और धार्मिक समाचारों से जुड़ने के लिए आप आज ही जुड़े श्रीडूंगरगड टैम्स के साथ और अपडेट रहें अपने क्षेत्र की हर खबर से धन्यवाद शुबरात्री